आज का टॉपिक है B.A.III YEAR के थर्ड यूनिट के अंतर्गत श्रम बाजार या Labour Market। Labour Market Bharat के ग्रामीण और नगरीय समाजों के श्रमिकों के संबंध में एक बहुत बड़ी महत्वपूर्ण अवधारणा है। सामान्यतः हमें श्रम बाजार को अगर समझना है तो पहले श्रमिकों की जानकारी होना आवश्यक है। भारत में श्रमिक की तीन कैटेगरी बताई गई हैं। एक तो वे श्रमिक जो खेतों में कार्य करते हैं, यानी कि जो खेतों में हल चलाते हैं, बुआई करते हैं, जुताई करते हैं, वो सारे के सारे श्रमिक जो है खेतों में कार्य करने वाले हैं। दूसरे हैं साधारण श्रमिक जो सिर्फ मिट्टी खोदने का कार्य या गड्ढा या बाड़ बनाने का कार्य या मिट्टी साफ करने का कार्य करते हैं। तीसरी कैटेगरी में कुशल श्रमिक आते हैं। ये वो श्रमिक हैं जो बढ़ई का, लोहार का या राजमिस्त्री जैसे कार्य करते हैं। इसके अलावा राष्ट्रीय श्रम आयोग भारत के अनुसार दो प्रकार के श्रमिकों का उल्लेख किया गया है। एक भूमिहीन श्रमिक, यानी वे श्रमिक जिनके पास स्वयं की खेती करने के लिए कोई भूमि नहीं है, यानी ज़मीन नहीं है या कृषि के लिए भूमि नहीं है। और दूसरे वे श्रमिक जो बहुत छोटे किसान हैं जिनके पास खेती की ज़मीन तो है लेकिन बहुत थोड़ी मात्रा में, एक बीघा दो बीघा ज़्यादा से ज़्यादा या आधा बीघा ज़मीन है, और उस पर वो खेती करके अपने परिवार का पालन पोषण करते हैं। श्रमिक बाजार से संबंधित यूँ तो अवधारणा अर्थशास्त्र में कई सारी हैं और Labour Market का संबंध मेन रूप से अगर देखा जाए तो अर्थशास्त्रियों को ध्यान में रखकर ही श्रमिक बाजार की अवधारणा या इसके बारे में ज़्यादा उल्लेख किया गया है, यानी कि इकोनॉमिक्स में Labour Market के बारे में ज़्यादा उल्लेख किया गया है। भारतीय समाज के संदर्भ में यानी सोशोलॉजी की दृष्टि से अगर श्रमिक बाजार को समझना है तो उसके दो तीन पक्षों का यहाँ पर उल्लेख करना आवश्यक होगा। इससे पहले कि श्रम बाजार को और स्पष्ट किया जाए, अर्थशास्त्र में श्रम बाजार से संबंधित तीन अवधारणाएँ, इनको बहुत ही शॉर्ट में यहाँ पर आप समझ सकते हो। पहला है क्लासिकी सिद्धांत।
इस सिद्धांत की यह मान्यता है कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था बिना पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में बिना स्फीति के पूर्ण रोजगार पाया जाता है। यानी इस सिद्धांत के मानने वा, जो मानने वाले हैं, उनकी ये मान्यता है कि बिना स्फीति के भी समाज में पूर्ण रोजगार पाया जाता है। यानी श्रम और वस्तु बाजार में प्रतियोगिता पूर्ण रूप से पाई जाती है। यानी कि मुद्रा मजदूरी और वास्तविक मजदूरी का सीधा और सामान समानुपातिक संबंध होता है। रोजगार के इस क्लासिकी सिद्धांत के अलावा एक दूसरा सिद्धांत है से का बाजार नियम, जैसा कि आप चित्र में देख रहे होंगे। पूर्ति, इसके अनुसार पूर्ति स्वयं अपनी मांग पैदा कर लेती है। से का नियम ये कहता है ना कि जैसे ही बाजार में डिमांड बढ़ेगी वैसे ही पूर्ति भी समाज में या बाजार में जो है, यानी कि पूर्ति के अनुसार ही मांग भी पूर्ण कर दी जाएगी बाजार में या मार्केट में। और तीसरा महत्वपूर्ण सिद्धांत है पीगू का सिद्धांत। जिनके पास इकोनॉमिक सब्जेक्ट होगा उन्होंने इसके बारे में पढ़ा होगा। इस सिद्धांत के अनुसार स्वतंत्र श्रम बाजार में अपने आप पूर्ण रोजगार प्रदान किया जाए, श्रमिक के ढांचे में कठोरता तथा स्वतंत्र बाजार अर्थव्यवस्था के कार्यकाल के हस्तक्षेप से बेरोजगारी आती है। पीगू का ये मानना था कि अगर सरकार के हस्तक्षेप को हटा दिया जाए और प्रतियोगिता की शक्तियों को स्वतंत्र रूप से काम करने दिया जाए, यानी कि सरकार का नियंत्रण बाजार से हट जाए और जो कंपटीटर्स हैं, यानी उद्योग वाले हैं या बाजार वाले, उनके बीच में उनको स्वतंत्रता प्रदान की जाए, तो मजदूरी दरों को घटाने बढ़ाने से श्रम बाजार में पूर्णतः रोजगार की स्थिति आ जाएगी। यानी कि अगर बाजार को शक्तियों को स्वतंत्र कर दिया जाए तो पीगू का यह मानना था कि श्रम बाजार में रोजगार के अवसर काफ़ी अधिक पैदा हो जाएंगे। लेकिन भारतीय रोजगार के संबंध में ये सिद्धांत खासकर असंगठित क्षेत्र में बिल्कुल लागू नहीं हो सकता, क्योंकि भारत में बेरोजगारी इतनी और ख़ासकर ग्रामीण क्षेत्र में काफ़ी लोग जो हैं असंगठित क्षेत्रों से जुड़े हुए हैं। असंगठित क्षेत्र का मतलब है जिसमें कृषि का कार्य है और भी आपके अभी बताया था गड्ढा खोदने का कार्य है, मिट्टी साफ करने का कार्य है, खेत की बाड़ बनाने का कार्य है, ये सारे के सारे उसके अंतर्गत आएँगे जो असंगठित क्षेत्रों से जुड़े हुए हैं। इस दृष्टि से ये सिद्धांत जो हैं ऊपर वाले तीनों अर्थशास्त्री सिद्धांत व्यवहारिक रूप से खासकर विकसित भारत में इन सिद्धांतों के आधार पर खासकर Labour Market का मूल्यांकन करना बहुत अधिक सही नहीं है। भारत में अगर Labour Market को समझना है तो उसके लिए श्रमिक बाजार के अध्ययन से संबंधित सीमाओं का अध्ययन करना पड़ेगा। पहला है श्रमिक बाजार के अध्ययन से संबंधित सीमाएँ, यानी कि श्रमिक बाजार से रिलेटेड क्या-क्या लिमिटेशन है। भारत के खासकर ग्रामीण और नगरीय समाजों में श्रमिकों की मांग और पूर्ति का अनुमान लगाना अत्यंत कठिन है। भार खासकर भारत में गांवों में और नगरों दोनों ही क्षेत्रों में बड़े स्तर पर काफ़ी ज़्यादा बेरोजगारी विद्यमान है और इस आधार पर या इन क्षेत्रों में बेरोजगारी की गणना का एकदम अनुमान नहीं लगाया सकता है या उसकी गणना नहीं की जा सकती। और उसके निम्न लिमिटेशन है यानी सीमाएँ हैं। पहला है कि ग्रामीण कृषि क्षेत्र में कार्यरत श्रमिकों की संख्या ज्ञात करना संभव नहीं है, यानी कि गाँव में जो कृषि कार्य में लगे हुए हैं, कितने लोग कृषि के कार्य में लगे हुए हैं, इसको ज्ञात करना बिल्कुल संभव नहीं है, जो कि श्रम विभाजन वो श्रम बाजार की अध्ययन की एक प्रमुख सीमा है। इसी प्रकार दूसरा है कि भारत का अधिकांश यानी सत्तर प्रतिशत जनसंख्या गाँव में निवास करती है और गाँव से रिलेटेड जनसंख्या कृषि या मजदूरी कार्यों में जुड़ी हुई है या उससे अपनी रोजगार के अवसर या रोजगार पैदा कर रही है। तो कृषि की भिन्नता के कारण भी ये ज्ञात करना कठिन हो जाता है कि कितने लोग कृषि कार्य कर रहे हैं और किस प्रकार के श्रमिक लोग उसमें कार्य कर रहे हैं, यानी कुशल श्रमिक कार्य कर रहे हैं या अकुशल श्रमिक। तीसरा एक और श्रम बाजार के अध्ययन की सीमा है कि ग्रामीण क्षेत्रों में खासकर कृषि क्षेत्र में जो लोग लगे हुए हैं उसमें देखा गया कि परिवार के सभी सदस्य जो है कृषि कार्यों में हाथ बटाते हैं, चाहे वो पुरुष हो या महिला हो या बच्चे हो। जबकि श्रमिक की जो परिभाषा है उसके अनुसार पंद्रह से चौंसठ वर्ष की आयु के बच्चों को ही श्रमिक में गिना जाता है। इस दृष्टि से ये परिभाषा भारत के परिवारों पर लागू नहीं होती और इस कारण से गाँव में श्रमिक बाजार का अध्ययन करना भी एक अत्यंत कठिन कार्य है।
नेक्स्ट है, भारत में जो कृषि है, वो खासकर मौसम पे डिपेंड रहती है, यानी कि अगर वर्षा अच्छी होगी तो खेती अच्छी होती है, या मौसम अच्छा होगा तो खेती अच्छी होगी। और कई बार जब वर्षा नहीं होती है तो उसका असर खेती पर पड़ता है और उसका जो नुकसान है श्रमिकों को उठाना पड़ता है। अगर सूखा पड़ गया तो निश्चित रूप से कई श्रमिकों को रोज़गार नहीं मिलता है और या बारिश अधिक हो गई तो भी फ़सल नुकसान के समय बहुत से श्रमिकों को जो है खेतों में कार्य नहीं मिलता है, जिसके कारण वे शहरों की ओर पलायन करते हैं। और लास्ट पॉइंट है कि कृषि कार्य मौसम के अनुसार वर्ष के कुछ भाग में चलता है। यानी इसका मतलब ये है कि कई बार देखा होगा कि जैसे अप्रैल मई में कृषि के से संबंधित बहुत सारा कार्य रहता है, इसी प्रकार से दिसंबर जनवरी में काम रहता है और बीच में जो है बारिश के समय तीन महीने या दो महीने कृषि के क्षेत्र में काम कम हो जाता है, यानी कि श्रमिकों को काम नहीं मिलता है। इसी प्रकार से जनवरी के बाद यानी दो महीने फिर खासकर मार्च अप्रैल या उसके बाद फिर दो महीने के लिए काम रुक जाता है। तो कहने का ये मतलब है कि बहुत सी बार श्रमिकों को यानी कि साल, पूरे साल श्रमिक या खेती से संबंधित जो श्रम का कार्य नहीं मिलता, उसके कारण भी उनको जो है रोज़गार नहीं मिलता है और बेरोज़गार रहते हैं। तो ऐसी सीमाओं के कारण भारत में जो है श्रमिक बाज़ार के बारे में एकदम कुछ भी कहना काफ़ी दिक्कत का कार्य है और ये सीमाएँ नगरीय बाज़ार के अध्ययन में देखी जा सकती हैं। तो ये था आज का टॉपिक, श्रमिक बाज़ार या Labour Market. इसी से संबंधित, इस अध्याय से संबंधित एक दूसरा चैप्टर यानी इसका आधा पार्ट जो है वो अगले टॉपिक के रूप में।